गाइज एनटीए का अजब खेल चल रहा है। एनटीए ने सबसे पहले आ, कल ब्रोशर रिलीज कर दिया था, सारी डिटेल्स आ गई थी, एग्जाम का सब कुछ, एक एक पैटर्न में क्या चेंजेस रहेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब कुछ था ब्रोशर में। लेकिन इवनिंग में क्या हुआ, लेट इवनिंग में आ, वो ब्रोशर वहां से हटा लिया गया। तो स्टूडेंट कम्युनिटी में एकदम से बहुत अगेन हल्ला मच गया कि भाई असल में क्या हो रहा है, अनसर्टेनिटी अगेन से आ गई। तो यार हो सकता है कि कुछ माइनर करेक्शंस उसके अंदर हो या कुछ इंपॉर्टेंट करेक्शंस उसमें हो, आ, उस कारण वो जो ब्रोशर है वो विड्रॉ कर लिया गया हो। लेकिन मुझे नहीं लगता कि उसमें बहुत सिग्निफिकेंट चेंजेस आएंगे, थोड़ा बहुत चेंजेस आएंगे ऑब्वियसली, तभी तो उन्होंने विड्रॉ किया। तो let's see वो चेंजेस क्या होंगे। लेकिन एक बात अभी भी वेबसाइट पे क्लियरली दिया हुआ है कि यार आ, क्या दिया हुआ है वेबसाइट पे कि एग्जाम जो है वो चार बार होने वाला है और फेब में, मार्च में, अप्रैल में, मई एग्जाम होगा, मल्टीपल अटेम्प्ट्स मिलेंगे। तो यानी उसमें अभी भी क्लैरिटी है। तो मोस्ट प्रोबेबली जो है ऑलमोस्ट वैसा ही रहने वाला है। तो इसमें अननेसेसरी अगेन टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है, अपने को काफ़ी अच्छे से क्लैरिटी है। तो इसमें आप अगेन अपने कीमती आवर्स जो है पढ़ाई के वेस्ट ना करें, ठीक है। और कल मैंने आप सभी को बताया था कि रैंक बूस्टिंग कोर्स से रिलेटेड एक बहुत बड़ा सरप्राइज है। जो भी स्टूडेंट्स रैंक बूस्टिंग कोर्स में एनरोल कर चुके हैं और जो करने वाले हैं, गाइस ट्वेंटिएथ दिसंबर तक, ट्वेंटिएथ दिसंबर तक जो भी स्टूडेंट उसमें एनरोल करेगा उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो रैंक बूस्टिंग कोर्स है jee main 2021 के लिए, उसकी वैलिडिटी चारों अटेम्प्ट्स के लिए वैलिड रहेगी, चारों अटेम्प्ट्स के लिए, यानी फेब, मार्च, अप्रैल, मई, मई एंड तक उसकी वैलिडिटी रहेगी। और जो हमारा क्रैश कोर्स है वो 60 डेज में जो हम उसमें मतलब पूरा रिवीजन प्रॉब्लम सॉल्विंग करा देंगे और उसके बाद आपके टेस्ट होंगे कॉन्टिन्यूसली, टेस्ट होंगे कॉन्टिन्यूसली। तो ये एडेड एडवांटेज भी उन स्टूडेंट्स को मिलेगा जो अब ट्वेंटी दिसंबर तक रैंक बूस्टिंग कोर्स में एनरोल करने वाले हैं। ओके गाइस, तो आप जल्दी से उसमें एनरोल कीजिए ताकि ये बेनिफिट आपको मिल पाए एंड होपिंग that ये सरप्राइज आप सभी को बहुत अच्छा लगेगा। ओके, तो गाइस बस पढ़ाई कीजिए, टाइम वेस्ट ना कीजिए and start working hard. Love you all.